नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल ट्रेंडिंग प्लेस में आपका स्वागत है आज हम आपको कपपाडोसिया के बारे में दिखाएंगे कपपाडोसिया मध्य तूर्की का एक सुन्दर क्षेत्र है जो अपनी कहानी के द्रिश्यों, गुफाओं के आवाज उलेखनिय रौक सनरचनाओं और निश्चित रूप से सैकडों गर्म हवा के गुबारे के लिए प्रसिद है जो प्रतीक सुभा सूर्योदे के दोरान आकाश में उर्ते हैं, कपपाडोसिया में इतनी भयानक लंबी पैदल यात्रा भी है कि इस क्षेत्र के सभी विविद लंबी पैदल यात्रा ट्रेल्स का पता लगाने में आपको कम से कम एक सप्ताह का समय लगेगा, कपपाडोसिया गर्म हवा के गुबारे तेजी से दुनिया में सबसे आम यात्रा बाल्टी सूची वस्तूओं में से एक बन रही है यह देखना मुश्किल नहीं है कि जब आप सूर्योदे के समय सौ से अधिक अन्य गुबारों के साथ गोरे में टाउन के एतिहासिक गुफा आवासों के ऊपर तेरते हैं तो इसकी तुलना केवल एक कहानी के दृश्य से की जा सकती है कपपाडोसिया में हर साल आधा मिलियन से अधिक लोग हौट एर बैलूनिंग का आनंद लेते हैं जो एक अविश्वस्तनिय संख्या है और इसक्षेत्र को दुनिया में नमब एक हौट एर बैलून डेस्टिनेशन बनाता है आधा तमाशा एक ही समय में हवा में अन्य सभी गुब्बारों को देख रहा है न की केवल उस महाकाव्य परिद्रश्य को जो आप उर रहे हैं आपको अपनी बैलून फ्लाइट को पहले से बुग करने की आवश्यक्ता है क्योंकि खराब मौसम के पहले के दिनों में वे अक्सर बिख सकते हैं या उडानों का बैकलॉग हो सकता है जब कपपाडोसिया में लंबी पैदल यात्रा की बात आती है तो रेट वैली से आगे जाना कठिन होता है तेज बलुआ पत्थर की लकीरे गहरी जीवन्त लाल चमकती हैं क्योंकि प्रत्येक रात सूर्यास्ट के अंतिम शनों में सूर्य अद्विती या परिद्रश्य में जलता है यदि आपके पास कपपाडोसिया में केवल कुछ राते हैं लेकिन यह सूर्यास्ट के स्थानों की सूची में सबसे उपर है में सिकिंडर और रोज वैली सहित एक महान ट्रेल लूप है या आप सीधी सूर्यास्ट के द्रिश्य के लिए कैफे में चिल करने के लिए ड्राइव कर सकते हैं या ध्वच के शीश पर जा सकते हैं आप बढ़ोतरी करें या न करें ये कपपाडोसिया के दर्श्टनियस थलों में से एक है हाई ज्यादातर मामलों में रोज वैली के साथ जुड़ा हुआ है और आपको गुफाओं में से एक के अंदर एक प्राचीन चाच के माध्यम से ले जाता है पिछले पीले बलुआ पत्थर रॉक संरचनाओ और अविश्वस्निय गुफा आवास पगडण्डी विविध है और कठिनाई में केवल मध्यम है जो इसे एक आदर्ष सहसेक और कपपादोसिया में करने के लिए शीर्ष चीजों में से एक बनाती है कपपादोसिया में रोज वैली हाइकिंग ट्रेल एक अविश्वस्निय रूप से अद्वितियक शेत्र के माध्यम से तेज लकीरों के साथ हवाओं, विशेश रूप से सूर्यास्त के दौरान गुलाबी रंग में रंगा हुआ है हजारों वर्षों में एक अद्वितिय नालीदार परिद्रश बनाने के लिए लकीरे बनाई गई है लगभग हर समय, रिज का एक किनारा धूप में रहता है जबकि दूसरा चाया में इन बलुव पत्थर सनरचनाओं के तीखेपन और पैमाने को और बढ़ाता है लव वैली गोरे में के ठीक बाहर स्थित है और आप लव वैली से उचिसार कैसल तक सभी तरह से बढ़ सकते हैं रॉक सनरचनाओं से गुजरते हुए एक पगदंडी के करीब से गुजरते हुए किसी और की संभावना नहीं है यह एक अपेक्षाकृत सपाट शांतिपूर्ण रास्ता है जहां से उचिसार तक एक माइनस दो घंटे लगते हैं रॉक फॉर्मेशन फालिक शेप हैं यही वज़ह है कि लिंक के आकार की चर्टानों से भरी घाटी का नाम लव वैली पढ़ा यह वास्तव में कपपादोसिया में घूमने के लिए सबसे अनोखी जगहों में से एक है पासाबाग घाटी गोरे में कपपादोसिया में सबसे लोक प्रियस ठानों में से एक है जहां इसकी महाकाव्य परी चिमनी और गुफा आवास हैं बड़ी भीर और टूर बसों के अलावा पासाबाग घाटी एक यात्रा के लायक है पारी चिमनी वास्तव में काफी अद्भुत हैं अकसर एक चटान चिमनी के उपर बैठ जाती है जो तूफान और तेज हवाओं के माध्यम से अपना रास्ता संतुलित करती है घाटी के बीच आपको बहुत सारे गुफा आवास मिलेंगे जो अकसर डबल और ट्रिपल स्टोरी होते हैं आप विभिन स्तरों का पता लगाने के लिए अंदर उद्यम करने में सक्षम है गोरे में ओपन एयर संग्राहले कपपाड ओसिया में सबसे लोक प्रिया, आकर्शन और एतिहासिक स्थलों में से एक है जिसमें सदियों पहले के प्राचीन चित्रों, चर्चों और गुफा घरों के माध्यम से एक आडियो टूर आपका मार्प दर्शन करता है गोरे में टाउन में यह मनोरम सूर्यास्थ द्रिश्य सूर्योदे देखने के लिए एक आदर्श स्थान है यही कारण है कि सुभह सूर्योदे और निश्चित रूप से सूर्यास्थ के लिए काफी भीड होती है जैसा कि उलेक किया गया है इहलारा घाटी ज्वाला मुखी चक्टान के भीतर 16 किलोमीटर के लिए घाटी के दिल के ठीक नीचे एक आश्चरय जनक नदी के साथ एक अविश्वस्निय घाटी है यह एक सराय प्रांत के पास है लेकिन फिर भी दक्षनिक पदोस्या क्षेत्र का हिस्सा माना जाता है यह कुछ शांति पूर्ण पत्तेदार प्रकृती के साथ साथ गुफा चर्चों के लिए एक केंद्र होने के साथ साथ अप एक शाकृत आसान चलने के लिए एक शांदार जगह है जिन में से आपको कई रास्ते मिल जाएंगे कुछ घंटों के लिए आप भूल सकते हैं कि आप सूखे रेगिस्तान में हैं और जंगल की आवाज का अनुभव कर सकते हैं क्यूंकि आप पेर के मिहराब के नीचे चलते हैं, पत्थरों पर चड़ते हैं और घास के उद्घाटन के माध्यम से घूमते हैं सभी रंगों के वाइल्ड फ्लावर पत के किनारों को रंगते हैं और अपनी आँखों को पगडंडी से और कंट के दोनों और उंची चत्तानों की और ले जाते हैं यहां एक जरना भी है जिसमें आप तैर सकते हैं यही वज़ा है कि यह इसे कपपाडोसिया में करने के लिए शीर्ष दस चीजों में से एक बनाता है कबूतर घाटी जिसे ग्वेर्सनल एक घाटी भी कहा जाता है कपपाडोसिया में सबसे लोकप्रिय लंबी पैदल यात्रा ट्रेल्स में से एक है खास कर क्यूंकि यह गोरे में से उचिसार के बीच फैली हुई है मार्क के साथ आपको गुफा आवास, प्राचीन चित्र, प्रित्वी के स्टंब और निश्चित रूप से कबूतर मिलेंगे जेलवे ओपन एर संग्राहले एक अविश्वसनिय साइट है जिसे कभी कपपाडोसिया में सबसे बड़े समुदायों में से एक रखा गया था इस अविश्वसनिय गुफा शहर में आप एतिहास से का आवासों, चर्चों और धार्मिक कक्षों के साथ साथ टाउन स्क्वाय के बीच भी घूम सकते है कपपाडोसिया में डैवन्ट वैली, जिसे इमेजनरी वैली के नाम से भी जाना जाता है अद्वितिय चत्तानों से भरी एक खूबसूरत घाटी है, जिन में से कई जानवरों के आकार के समान है उचिसार कैसल तुर्की के कपपाडोसिया में छोटे, लेकिन खूबसूरत शहर उचिसार में है यह कपपाडोसिया के सबसे अच्छे नजारों में से एक है और पास के गोर में शहर से केवल एक छोटी ड्राइव या एक छोटा ट्रेक है, कपपाडोसिया की खूबी यह है कि जहां यह गर्मियों में एक परीक्था स्थान है वहीं यह केवल सर्दियों में और अधिक सुन्दर हो जाता है जब कपपाडोसिया में बर्फबारी होती है तो यह वास्तव में एक मंत्र मुग्ध कर देने वाला द्रिश्य और सपनों की दुनिया से बाहर कुछ होता है स्नो कैप रॉक सनरचनाओं को कवर करते हैं और घाटियों को सफेद रंग से रंगते हैं सबसे पहले अग्रिम बुकिंग करें और सुनिश्चित करें कि आपने अपनी यात्रा की पहली सुभ़ बुक कर ली है यदि आपकी उडान रद हो जाती है तो आप अपनी बुकिंग या पैसे नहीं खोते हैं आप बस अगले दिन टक्रा जाते हैं इसलिए यदि आप आते हैं और कस्बे में बुक करने का प्रयास करते हैं तो प्रतीक्षा करने वाले लोगों का एक बैकलॉग हो सकता है क्योंकि गर्म हवा के गुबबारे तीन दिनों से नहीं उड़े हैं तो सबसे अच्छी बात यह है कि अपने प्रवास की पहली सुभा के लिए अग्रिम रूप से ऑनलाइन वुकिंग करना अपने आपको उड़ान का सबसे अच्छा मौका देने के लिए हैं उमीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा चर्चित जगहों पर हमारे पास 150 से अधिक वीडियो हैं लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें देखते रहें